नमस्कार दोस्तों, Kavita Yadav यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। संपूर्ण हिंदी विषय की तैयारी को आगे बढ़ाते हुए आज की क्लास में हम करेंगे bhashavigyan संबंधी परीक्षा की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण तथ्य, यानी कि जो bhashavigyan के अंतर्गत जितने भी महत्वपूर्ण तथ्य है जो हमें पिछली परीक्षाओं के प्रश्नों को देखते हुए हमने तैयार किए हैं कि इन इन तथ्यों से परीक्षा में प्रश्न पूछे जाते हैं, उन सभी तथ्यों को बिल्कुल प्रश्न उत्तरों सहित अभ्यास करते हुए हम अपनी तैयारी को आगे बढ़ाएंगे कि जिस भी परीक्षा में हिंदी साहित्य संबंधी प्रश्न पूछे जाते हैं या bhashavigyan संबंधी प्रश्न पूछे जाते हैं, TGT PGT परीक्षा हो या NTA NET की परीक्षा हो, सभी के लिए ये क्लास काफ़ी मददगार साबित होगी। तो bhashavigyan से संबंधित राजभाषा संबंधी सभी महत्वपूर्ण आयोगों को देखते हुए कई बार ये डायरेक्ट पूछ लिया जाता है कि इस आयोग का गठन कब हुआ, तो सनों को देखते हुए जो है हम आगे बढ़ेंगे। और फिर साथ ही हिंदी जो राजभाषा हिंदी की जो संवैधानिक स्थिति रही है उस पर चर्चा करेंगे, उसके महत्वपूर्ण तथ्यों को देखेंगे कि किस प्रकार से परीक्षा में प्रश्न पूछे जाते हैं और साथ-साथ जो है इनसे संबंधित MCQs भी हम करेंगे, क्योंकि आप सभी को पता है निरंतर अभ्यास ही सफलता का राज है। तो अधिक से अधिक प्रश्नों का अभ्यास करते हुए हम अपनी तैयारी को धीरे-धीरे आगे बढ़ा रहे हैं। तो शुरुआत कर लेते हैं आज की क्लास में राजभाषा हिंदी संबंधी महत्वपूर्ण आयोग, कौन-कौन से महत्वपूर्ण आयोग रहे और उनका स्थापना वर्ष क्या रहा, तो देख लेते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं राष्ट्रपति आदेश की। तो राष्ट्रपति आदेश जो प्रथम रहा था उसका रहा 1955 वर्ष, सन ईस्वी 1955। और फिर उसके बाद प्रथम राजभाषा आयोग की स्थापना की गई 7 जून 1955 को। ये आपको ध्यान रखना है, कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है, ये इम्पोर्टेंट तथ्य है। ये दूसरा वाला जो ये कई बार पूछा जाता है कि प्रथम राजभाषा आयोग की स्थापना कब की गई, तो 7 जून 1955 को। और किन्होंने की, बीजे, कौन इनके अध्यक्ष बने, सबसे पहले बीजे खरे अध्यक्षता संभाली इन्होंने। तो देख लेते हैं अगली जो हमारा तथ्य है, संयुक्त संसदीय राष्ट्र राजभाषा समिति का गठन कब हुआ, तो संयुक्त संसदीय राजभाषा समिति का गठन उन्नीस सौ सत्तावन को हुआ। कई बार मिलान NTA NET के अंतर्गत ये मिलान में भी प्रश्नों को पूछ लिया जाता है। अभी हाल ही में एक प्रश्न आया हुआ भी था पिछली परीक्षाओं में, तो और इसके जो अध्यक्षता संभाली थी गोविंद वल्लभ पंत ने, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद बात करें आगे, संसद की राजभाषा समिति के सुझाव का गठन कब हुआ, वो हुआ उन्नीस सौ उनसठ में। फिर राष्ट्रपति आदेश जो, जो कि दूसरा राष्ट्रपति आदेश का गठन 1960 में, राजभाषा विधेयी आयोग का गठन 1961 में, वैज्ञानिक एवं तकनीकी शब्दावली आयोग का गठन कब किया गया, 1961 में, ये आपको ध्यान रखना है। राजभाषा अधिनियम उन्नीस कई बार परीक्षाओं में पूछा जाता है, इम्पोर्टेंट है भाई। फिर राजभाषा संकल्प उन्नीस सौ अड़सठ में, राजभाषा नियम उन्नीस में। उसके बाद राजभाषा संसदीय समिति का गठन कब हुआ? तो ये भी उन्नीस सौ छिहत्तर में। इनको आप बार बार रिवाइज करते हुए याद कर सकते हो, क्योंकि एक प्रश्न इनमें से अवश्य ही पूछा जाता है। कई बार परीक्षा में टीजीटी पीजीटी परीक्षा हो या NTA NET की परीक्षा हो, मैं आपको बार बार कहती हूँ कि जब आप तथ्यों को बार बार रिवाइज करोगे तभी आपको ये याद रह पाएंगे, अन्यथा आप परीक्षा में इनको देखते ही कन्फ्यूजन हो जाएगा कि ये हमारा पढ़ा हुआ तो है लेकिन याद नहीं आ रहे, तो इसी चक्कर में हमारा आंसर गलत हो जाता है। और dsssb की जो हम तैयारी कर रहे हैं zero point five negative marking के साथ आपका जो एग्जाम होगा, तो एक एक तथ्यों को बिल्कुल अधिक से अधिक प्रश्नों का अभ्यास करते हुए आपको करना है। तो आगे देख लेते हैं राजभाषा हिंदी की संवैधानिक स्थिति थी, तो किस प्रकार से कौन-कौन से परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण तथ्य तथ्य रहे हैं, इन सभी को हम देख लेते हैं। देख लेते हैं सबसे पहले हमारा तथ्य है, हमारे देश का संविधान दो वर्ष ग्यारह माह तथा अठारह दिन की अवधि में निर्मित हुआ है और 26 जनवरी 1950 को ये लागू हुआ। सबसे पहला तथ्य हमारा ये बन जाता है कि कई बार पूछ लिया जाता है हमारे देश का संविधान कब, कितनी अवधि में निर्मित हुआ, कब लागू हुआ, तो इस प्रकार से आपको ध्यान रखना है। बढ़ते हैं आगे, देख लेते हैं संविधान निर्माताओं निर्माताओं ने हिंदी को राष्ट्रभाषा बनाए जाने की मांग को दृष्टिगत रखते हुए संविधान सभा ने चार नौ उन्नीस सौ उनचास को हिंदी को संघ की राजभाषा स्वीकार करते हुए राजभाषा हिंदी के संबंध में प्रावधान दिए। संघ की राजभाषा कब स्वीकार की? चौदह चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को। बढ़ते हैं आगे, अगला जो हमारा तथ्य है, संविधान के भाग पाँच छः के क्रमशः अनुच्छेद 120 तथा 210 में तथा भाग 17 के अनुच्छेद 343, 44, 45, 46, 47, 48 और उनचास, 50 तथा इक्यावन में, यानी कि तीन अनुच्छेद 343 से लेकर 351 तक के में राजभाषा हिंदी के संबंध में निम्न प्रावधान दिए गए। कौन कौन से प्रावधान दिए गए हिंदी के संबंध में, ये हम देख लेते हैं। सबसे पहले इन प्रावधानों के साथ ही संप्रति भारत के 22 भाषाओं को संविधान में अनुसूची सूची आठ में मान्यता दी गई। ये मैंने आपको बताया था कि भारतीय संविधान की अनुसूची आठ में बाईस, वर्तमान में 22 भाषाओं को मान्यता प्राप्त है और सबसे पहले 14 भाषाओं को रखा गया, फिर ती, तीन भाषाएं और जोड़ी गई, उसके बाद चार भाषाएं जोड़ी गई। तो कौन कौन सी कब किस संशोधन में किस सन में जोड़ी गई, ये हम एक एक तथ्य को समझेंगे, देख लेते हैं, क्योंकि इनको इनसे भी एक प्रश्न जो है परीक्षा में अवश्य ही पूछा जाता है कि किस संशोधन में कौन सी भाषा को जोड़ा गया, वर्तमान में कितनी भाषाओं को मान्यता प्राप्त है, कौन सी अनुसूची में है। इस प्रकार से कई प्रश्न बन जाते हैं इस एक टॉपिक से, तो हमेशा परीक्षा में प्रश्न पूछा जाता है। तो देख लेते हैं ये जो बाईस भाषाएं हैं उनको हम देख लेते हैं। कई बार ये भी पूछ लिया जाता है इन बाईस भाषाओं में कौन सी भाषा शामिल नहीं है, तो इसको आपको ध्यान रखना है। तो हिंदी, पंजाबी, उर्दू, कश्मीरी, संस्कृत, असमिया, ओडिया, बांग्ला, गुजराती, मराठी, सिंधी, तमिल, तेलुगु, मलयालम, कन्नड़, मणिपुरी, कोंकणी, नेपाली, संथाली, बोडो, मैथिली, बोडो और डोगरी। ये जो सभी की भाषाएं हैं ये संविधान की बाईस भाषाओं संविधान में वर्णित रही है बाईस भाषाएं। तो देख लेते हैं आगे किस भाषा को कब जोड़ा गया, कौन कौन सी अनु अनुच्छेद में संशोधन में जोड़ा गया और किस सन में हुआ, ये हम भी हम देख लेते हैं। सबसे पहले बात करें उन्नीस सौ सड़सठ में इक्कीसवें संशोधन द्वारा सिंधी को आठवीं अनुसूची में जोड़ी गई। सबसे पहले सड़सठवा उन्नीस सौ सड़सठ में जो है इक्कीसवां संशोधन हुआ, उसमें सिंधी भाषा को जोड़ा गया जो कि आठवीं अनुसूची में हुआ था। फिर सन उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में इकहत्तरवें संशोधन में तीन भाषाओं को जोड़ा, कोंकणी, नेपाली, मणिपुरी। उसके बाद जो है 2003 में बानवें संशोधन में संथाली, मैथिली, बोडो और डोगरी को आठवीं अनुसूची में जोड़ दिया गया। उसके बाद देख लेते हैं अगला तथ्य हमारा, संविधान द्वारा स्वीकृत सरकारी कामकाज की भाषा राजभाषा कहलाती है। संविधान द्वारा स्वीकृत सरकारी कामकाज की भाषा क्या कहलाती है? राजभाषा। राजभाषा का प्रावधान संविधान की धारा तीन सौ तैंतालीस से तीन सौ इक्यावन में वर्णित है, ये भी आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देख लेते हैं आगे, अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस में संघ की राजभाषा के रूप में हिंदी तथा देवनागरी को लिपि के रूप में मान्यता प्राप्त हुई, यानी कि संघ की राजभाषा के रूप में हिंदी को तथा देवनागरी को लिपि के रूप में मान्यता प्राप्त हुई इस अनुच्छेद में तीन सौ तैंतालीस में। उसके बाद बात करें आगे, चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान में हिंदी को मान्यता दी गई। यही कारण है कि चौदह सितंबर को प्रतिवर्ष हिंदी दिवस मनाया जाता है। उसके बाद देख लेते हैं अनुच्छेद 120 के अनुसार संसद का कार्य हिंदी या अंग्रेजी में होगा। अनुच्छेद 120 में कहा गया कि संसद का कार्य हिंदी या अनु अंग्रेजी में होगा और अनुच्छेद 210 के अनुसार जो है प्रांतों के राज्य विधानमंडल का कार्य राज्य की राजभाषा में या हिंदी या अंग्रेजी में होगा, ये 210 में बताया गया है। उसके बाद बात करें आगे, राजभाषा आयोग जो 1955 के संबंध में भी हम देख लेते हैं कुछ तथ्य, क्योंकि डायरेक्ट ये पूछ लिया जाता है राजभाषा आयोग का गठन कब किया गया, इसके प्रथम अध्यक्ष कौन रहे, तो इस प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं। तो देख लेते हैं, राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद ने एक राजभाषा आयोग की नियुक्ति की। नियुक्ति नियुक्ति की बात आ जाए तो नियुक्ति किन्होंने की? राजेंद्र प्रसाद ने। और अध्यक्ष की बात आ जाए तो अध्यक्ष कौन रहे? बीजे खरे, यानी बाल गंगाधर खरे। इस प्रकार से आपको ध्यान रखना है। जिसके 21 सदस्य थे। शुरुआत में कितने सदस्य रहे थे राजभाषा आयोग के गठन के समय? केवल 21 सदस्य, ये भी आपको ध्यान रखना है। 15 जुलाई 1955 को राजभाषा आयोग की प्रथम बैठक हुई। प्रथम बैठक कब हुई? 15 जुलाई 1955 को। और इसमें कुछ मुख्य सुझाव दिए गए। वे सुझाव कौन कौन से रहे ये और देख लेते हैं हम, क्योंकि कहीं से भी किसी भी प्रकार से घुमा फिरा कर प्रश्नों को पूछ लिया जाता है। तो देख लेते हैं। सबसे पहले किन्हीं मामलों में अंग्रेजी भाषा का ज्ञान आवश्यक होता होते हुए भी सार्वजनिक क्षेत्र में विदेशी भाषा का व्यवहार उचित नहीं। यानी कि इन्हीं मामलों में अंग्रेजी भाषा का ज्ञान आवश्यक होते हुए भी सार्वजनिक क्षेत्रों में विदेशी भाषाओं का व्यवहार उचित नहीं, ये कहा गया। उसके बाद हिंदी सर्वाधिक बोली व समझी जाने वाली भाषा है, यही संपूर्ण भारत का एक माध्यम है। हिंदी क्षेत्र के विद्यार्थियों को एक भाषा, एक और भाषा विशेषतः दक्षिण भारत की भाषा अनिवार्य रूप से सीखनी चाहिए, ये बात भी इस गठ आयोग में कही गई। उसके बाद है, है चौदह वर्ष की तक भारत में प्रत्येक छात्र को हिंदी का ज्ञान कराना चाहिए। उसके बाद प्रतियोगी परीक्षाओं में हिंदी का एक अनिवार्य प्रश्न पत्र रखा जाएगा। उसके बाद बात करें आगे, संसद व विधानमंडलों में हिंदी और पार, प्रादेशिक भाषाओं का व्यवहार होना चाहिए। भारत सरकार के प्रकाशन अधिक से अधिक हिंदी में हो। उसके बाद भारत की भाषाओं में निकटता लाने की व्यवस्था होनी चाहिए। ये सभी प्रावधान जो है राजभाषा आयोग 1955 में दिए गए। इनमें से इन पॉइंटों को एक बार आपको लोगों को फिर से रिवाइज कर लेना है, क्योंकि ये पूछ लिया जाता है कि इनमें से जो है राजभाषा आयोग के संबंध में कौन सा जो नहीं बताया गया, कौन सा सत्य है, कौन सा कथन असत्य है, इस प्रकार से प्रश्न पूछा जाता है। तो देख लेते हैं, जो उन्नीस सौ बानवे व संशोधन अधिनियम 2003 द्वारा वर्ष 2004 में चार भाषाओं को जोड़ा गया। कौन कौन सी? बोडो, संथाली, डोगरी और मैथिली। इसको आपको ध्यान रखना है। उसके बाद बात करें 26 जनवरी 1950 को संविधान लागू हो गया और उसमें यह व्यवस्था की गई कि हिंदी को 1965 तक राजभाषा के पद पर आसीन कर दिया जाए। कई बार समय भी पूछ लिए जाता है कि उन्होंने जो है उन्नीस कब तक जो है राजभाषा के पद पर आसीन कर, हिंदी को राजभाषा के पद पर आसीन जो है कब तक कर दिया जा, जाए ये कहा गया तो उन्नीस सौ पैंसठ तक, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद बात करें आगे, इसके बाद राष्ट्रपति राजभाषा आयोग, संसद और सरकार ने आदेश, सुझाव, अधिनियम, अनुदेश और नियम निर्धारित किए, जिसके द्वारा राजभाषा हिंदी के प्रयोग को सुनिश्चित किया गया। उसके बाद देख लेते हैं राजभाषा अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर में क्या किस प्रकार से राजभाषा अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर में जो है क्या क्या कदम उठाए गए, किस प्रकार से जो है हिंदी का अधिक से अधिक प्रयोग करने के लिए कौन कौन से जो भागों में भारत के राज्यों को कितने वर्गों में बांटा गया, किस राज्य में किस भाषा को अधिक बढ़ावा मिला, किस मतलब कै वर्ग में जो है कौन कौन से हिंदी भाषाई क्षेत्र रहे, कौन से हिंदी भाषाई क्षेत्र नहीं रहे, इस प्रकार से हम देख लेते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं इस अधिनियम के द्वारा हिंदी का अधिक से अधिक प्रयोग करने के लिए कुछ प्रभावी कदम उठाए गए जो निम्न प्रकार का से है। भारत के राज्यों को तीन वर्गों में बांटा गया। इसमें इस पॉइंट में से भी हमेशा प्रश्न पूछे जाते हैं कि राजभाषा अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर में जो क वर्ग के अंतर्गत कौन कौन से राज्य शामिल है, ख वर्ग के अंतर्गत कौन से आते हैं और ग वर्ग के अंतर्गत कौन कौन से शामिल है, या क वर्ग के अंतर्गत इनमें से कौन सा राज्य शामिल नहीं है। तो इन राज्यों को आपको बिल्कुल ध्यान रखना है कि कौन कौन से राज्य किसके अंतर्गत शामिल है। तो सबसे पहले बात करें क वर्ग के अंतर्गत। क के क्षेत्र में उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, बिहार, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा एवं दिल्ली है। ये सभी हिंदी भाषाई क्षेत्र रहे हैं। उसके बाद बात करें ख वर्ग के अंतर्गत। ख वर्ग के अंतर्गत जो है पंजाब, गुजरात, महाराष्ट्र, केंद्र शासित चंडीगढ़ और अंडमान निकोबार, ये जो राज्य है ये ख वर्ग के अंतर्गत रहे हैं। उसके बाद ग वर्ग के अंतर्गत आते हैं सभी राज्य व संघ शासित क्षेत्र। इनसे संबंधित हम प्रश्नों को करेंगे तब आपको और अधिक क्लियर हो जाएंगे, क्योंकि प्रश्न उत्तरों के माध्यम से ही आपको जो है बिल्कुल एक एक पॉइंट को बार बार रिवीजन आपकी हो जाएगी प्रश्न उत्तरों के माध्यम से। और भी जब हम अधिक से अधिक प्रश्नों का अभ्यास करते हुए जब हम और अन्य मिक्सचर प्रश्न भी करते हैं तो इम्पोर्टेंट प्रश्नों को मैं वहाँ पर भी लेकर के आती हूँ। और हमारी एक सीरीज व्याख्या सहित प्रश्नों की चली हुई है, जो कि इस वीक वो क्लास अभी नहीं हो पाई भाई, मैं पूरी कोशिश करूँगी एक दो दिन में उस क्लास को भी करने के पंद्रह बीस प्रश्नों को हम बिल्कुल डिटेल से उसके सभी तथ्यों को चर्चा करते हुए एक एक प्रश्नों को करते हुए चल रहे हैं, जिसमें कि आपका संपूर्ण साहित्य या संपूर्ण कहा जाए तो संपूर्ण हिंदी की तैयारी अगर उन प्रश्नों को आप एक दो बार आप कर लेते हो तो सभी टॉपिक जितने भी इम्पोर्टेंट टॉपिक है वे आपके साथ साथ कंप्लीट होते चले जाएंगे। तो देख लेते हैं आगे। केंद्रीय कार्यालयों से क श्रेणी के राज्यों को भेजे जाने वाले पत्र हिंदी के देवनागरी लिपि में भेजे जाएंगे, ये भी आपको ध्यान रखना है। उसके बाद बात करें किस लिपि में क वर्ग के जो श्रेणी में राज्यों में भेजे जाने वाले पत्र वो किस हिंदी में देवनागरी लिपि में भेजे जाएंगे, किस में भेजे जाएंगे, किस भाषा में, यानी देवनागरी हिंदी भाषा में भेजे जाएंगे, ये आपको ध्यान रखना है। पूछा जाता है क्या वर्ग श्रेणी के राज्यों को जो राजकाज के जो पत्र व्यवहार किस भाषा में किया जाता है, अंग्रेजी या हिंदी में, तो ध्यान रखना है हिंदी में। उसके बाद बात करें ख वर्ग के श्रेणी के राज्यों को पत्र व्यवहार हिंदी व अंग्रेजी दोनों भाषाओं में किया जाएगा। केंद्रीय राज्यों में प्रेषित हिंदी पत्रों का उत्तर हिंदी में ही दिया जाएगा, यानी कि जिस पत्र का हिंदी के जो पत्र होंगे उसका जब उत्तर दिया जाएगा तो वो केवल हिंदी में ही दिया जाएगा, ये जो अनिवार्य होगा। उसके बाद बात करें आगे, केंद्रीय सरकार के कार्यालयों में सभी पत्र रजिस्टर हिंदी व अंग्रेजी दोनों भाषाओं में होंगे, ये भी आपको ध्यान रखना है। उसके बाद बात करें केंद्रीय सरकार के कर्मचारी हिंदी व अंग्रेजी में टिप्पणी लिख सकेंगे। कोई भी व्यक्ति आवेदन या अपील हिंदी या अंग्रेजी में दे सकता है। यदि आवेदन या अपील हिंदी में हो तो उस पर हस्ताक्षर हिंदी में, तब उसका उत्तर हिंदी में दिया जाना अनिवार्य है। उसके बाद बात करें आगे, जहां अस्सी प्रतिशत से अधिक कर्मचारी हिंदी में कार्य करते हो वहां टिप्पणी, प्रारूप इत्यादि का कार्य हिंदी में ही किया जाएगा। उसके बाद देख लेते हैं आगे, राजभाषा के रूप में हिंदी के क्रियान्वयन के लिए प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में केंद्रीय हिंदी समिति का गठन हुआ। कई बार पूछ लिया जाता है कि केंद्रीय हिंदी समिति का गठन किसकी अध्यक्षता में किया जाता है, तो प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद बात करें राजभाषा के रूप में हिंदी का प्रयोग बढ़ाने के लिए इसके प्रचार प्रचार का उद्देश्य से राजभाषा भारती नामक त्रैमासिक पत्रिका का प्रकाशन हो रहा है। यानी कि राजभाषा भारती नामक जो त्रैमासिक पत्रिका का प्रकाशन किस उद्देश्य से किया गया कि राजभाषा के रूप में हिंदी का प्रयोग बढ़ाने तथा उसके प्रचार प्रसार के उद्देश्य से। उसके बाद बात करें आगे, देख लेते हैं राजभाषा नियम उन्नीस सौ छिहत्तर के अनुसार किस कर्मचारी ने मैट्रिक परीक्षा सॉरी भाई जिस कर्मचारी ने मैट्रिक आदि परीक्षा में हिंदी ली थी उसे हिंदी में प्रवीण माना जाएगा। किस अधिनियम के अनुसार, ये अगर प्रश्न बन जाए कि किस अधिनियम के अनुसार जिस कर्मचारी ने मैट्रिक में हिंदी की परीक्षा, सॉरी भाई, मैट्रिक आदि परीक्षा में हिंदी ली थी तो उसे हिंदी में प्रवीण माना जाएगा। ये किस अधिनियम में कहा गया, राजभाषा के किस अधिनियम में कहा गया? तो उन्नीस सौ छिहत्तर अधिनियम के अनुसार। उसके बाद बात करें आगे, राजभाषा नियम उन्नीस सौ छिहत्तर के अनुसार यदि किसी कर्मचारी ने प्राज्ञ या उसके समक्ष परीक्षा उत्तीर्ण कर ली हो तो हिंदी में कार्य साधक माना जाएगा। ये भी आप कार्य साधक जो माना जाएगा वो किस अनुच्छेद में बताया गया या इस प्रकार से इन एक एक तथ्यों से जो है प्रश्न पूछा जाता है। तो एक एक तथ्यों को आपको बार बार रिवाइज करते हुए समझ के साथ करते हुए चलना है। देख लेते हैं आगे, केंद्रीय हिंदी निदेशालय भारत सरकार ने सरकारी कामकाज का माध्यम बनाने के लिए हिंदी शिक्षण योजना का शुभारंभ किया। इस योजना के अंतर्गत केंद्रीय सरकार के कर्मचारियों को हिंदी सिखाने के लिए प्रशिक्षण दिया गया। उसके बाद आगे देख लेते हैं, भारत सरकार गृह मंत्रालय के राजभाषा विभाग के अंतर्गत केंद्रीय अनुवाद ब्यूरो कार्य कर रहा है। कई बार परीक्षा में पूछ लिया जाता है कि भारत सरकार यानी कि गृह मंत्रालय के राजभाषा विभाग के अंतर्गत को, कौन कार्य कर रहा है, तो कौन कर रहा है? केंद्रीय अनुवाद ब्यूरो। ये भी आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देख लेते हैं जितने हमने पढ़ा है उससे संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को, राजभाषा हिंदी संबंधी महत्वपूर्ण प्रश्न, हिंदी की संवैधानिक स्थिति से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को देख लेते हैं, किस प्रकार से परीक्षा में प्रश्न पूछे जाते हैं। तो एक एक टॉपिक को हम कोशिश करेंगे कि एक एक टॉपिक को करते हुए जो है उसके प्रश्न उत्तरों को भी करते हुए हम अपनी तैयारी को आगे बढ़ाएं, क्योंकि जितना हमने अभी तक जो पढ़ साथ के साथ जब हम, हम तथ्यों को पढ़ रहे हैं साथ साथ उसके एम सी क्यू भी कर लेते हैं तो हमें जो है जल्दी अच्छी तैयारी होती है हमारी, इससे हमें लंबे समय तक याद रहती है तथ्य। तो देख लेते हैं प्रश्न नंबर एक, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा संघ की राजभाषा हिंदी को देवना हिंदी और लिपि को देवनागरी की घोषणा की गई? ये आपने शुरुआत में ही हमने पढ़ लिया था। तो जो ये जो सही आंसर हो जाएगा इसका अनुच्छेद 340, 342, 343 या 344 आपको बताना है, तो सही आंसर हो जाएगा 343। 343 के अंतर्गत जो है भारतीय संविधान में संघ के राज संघ के राजभाषा हिंदी, संघ की के नहीं है भाई, ये थोड़ा टाइपिंग मिस्टेक हो गया, तो संघ की की है ये, संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि जो है देवनागरी।
होगी। ये किस में कहा गया, किस अनुच्छेद में? 343 में। उसके बाद बात करें आगे, राजभाषा के संबंध में आयोग और संसद की समिति का उल्लेख निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में हुआ? तो राजभाषा के संबंध में आयोग और संसद की समिति का उल्लेख हमें किस अनुच्छेद में देखने को मिला? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा 344 में। उसके बाद बात करें आगे, प्रश्न संख्या हमारी तीन, राजभाषा आयोग के गठन का आदेश कब प्रकाशित हुआ? तो राजभाषा आयोग के गठन का जो आदेश है वो हमें जो कब कर प्रकाशित हुआ? 20 जुलाई 1955 को, 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को, 7 जून 1950 को या 7 जून 1955 को। आप सभी को पता है 7 जून 1955 को राजभाषा आयोग का गठन का आदेश प्रकाश जो प्रकाशित हुआ। उसके बाद देख लेते हैं अगला जो प्रश्न है हमारा, और अगर हम यहाँ यहीं एक जो तथ्य और अन्य तथ्य भी मैं आपको समझा देती हूँ इस प्रश्न से संबंधित। अगर 20 जुलाई 1955 की बात की जाए तो 20 जुलाई 1955 को जो है प्रथम बैठक हुई थी राजभाषा आयोग की, और जो है उसका जो गठन का आदेश जो पारित किया गया वो 7 जून 1955 को किया गया। संविधान में जो हिंदी को मान्यता प्राप्त हुई थी वो हुई थी 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को। इस प्रकार से जो है इन सभी जो जितने भी ये इम्पोर्टेंट सन है इनको आपको ध्यान रखना है, कब क्या हुआ था, किस आयोग का गठन किस सन में किया गया था, इसको आपको ध्यान से समझते हुए चलना है। देख लेते हैं अगला जो हमारा प्रश्न है, राजभाषा आयोग की सिफारिशों की जांच के लिए संविधान के अनुच्छेद 344 चार के अनुसार समिति का गठन किया गया, जिसमें जिसमें क्या कहा गया, जिसमें सॉरी भाई, जिसमें कितने लोक सभा के सभा तथा राज्यसभा के सदस्य रहे, ये आपको बताना है। तो इसका जो हमारा सही आंसर हो जाएगा इसमें जो है राजभाषा आयोग की सिफारिशों की जांच के लिए संविधान के अनुच्छेद 344 के अनुसार समिति का गठन किया गया, तो उसमें जो है लोकसभा के 20 सदस्य तथा राज्यसभा के 10 सदस्य शामिल किए गए, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देख लेते हैं प्रश्न संख्या हमारी पाँच, राजभाषा आयोग की संस्तुतियों की जांच के लिए समिति की कितनी बैठकें हुई? तो राजभाषा आयोग की संस्तुतियों की जांच के लिए समिति की कितनी बैठकें हुई ये आपको बताना है। तो सही आंसर हो जाएगा छब्बीस, छब्बीस बैठकें हुई। उसके बाद बात करें आगे, प्रश्न संख्या हमारी छः, अशोक के समय राजभाषा थी। अशोक के समय कौन सी राजभाषा थी, किस प्रकार की? तो अशोक के समय जो है पाली राजभाषा थी। उसके बाद बात करें आगे, मुस्लिम शासन के मुस्लिम शासन में मोहम्मद गोरी से लेकर अकबर तक निम्नलिखित में से कौन सी राजभाषा रही है? उस सही आंसर हो जाएगा हमारा हिंदी।
उसके बाद बात करें आगे, प्रश्न संख्या हमारी आठ, अकबर के गृह मंत्री टोडरमल के आदेश से निम्नलिखित में से किस भाषा को राजभाषा का पद मिला? तो किस भाषा को राजभाषा का पद मिला अकबर के गृह मंत्री टोडरमल के आदेश से? तो फारसी भाषा का, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद बात करें आगे, अगला जो हमारा प्रश्न है, ईस्ट इंडिया कंपनी ने कब तक फारसी को राजभाषा बनाए रखा? तो ईस्ट इंडिया कंपनी ने किस सन तक राजभाषा को जो है कंपनी फारसी को राजभाषा बनाए रखा ईस्ट इंडिया कंपनी ने? तो ये आपको बताना है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा 1833 तक। उसके बाद बात करें प्रश्न संख्या हमारी दस, भारत में अंग्रेजी को राजभाषा बनवाने के जो श्रेय है वो किसको जाता है? भारत में अंग्रेजी भाषा को राजभाषा बनवाने का श्रेय निम्नलिखित में से किसको जाता है? गिल क्राइस्ट को, जॉर्ज ग्रियर्सन को, लॉर्ड मेकाले को या जेम्स प्रिंसेप को? तो सही आंसर हो जाएगा लॉर्ड मेकाले को। उसके बाद देख लेते हैं प्रश्न संख्या हमारी ग्यारह, उर्दू की जगह हिंदी को राजभाषा बनाए रखने के लिए सबसे पहले पत्र व्यवहार किसने किया? उर्दू को जगह हिंदी को राजभाषा बनाए रखने के लिए जो सबसे पहले पत्र व्यवहार जो है महात्मा गांधी ने किया, भीमराव अंबेडकर ने, भारतेंदु हरिश्चंद्र ने या दयानंद सरस्वती ने? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा भारतेंदु हरिश्चंद्र ने। उसके बाद बात करें आगे, अगला जो हमारा प्रश्न है प्रश्न संख्या बारह, सभी सभ्य देशों की अदालतों में उनके नागरिकों की बोली और लिपियों का प्रयोग किया जाता है। यही ऐसा देश है जहां अदालती भाषा न तो शासकों की मातृभाषा है और न ही प्रजा की। जो ये कथन है ये किस विद्वान का है? किस विद्वान ने ये कहा? जो जो हमारी अदालती भाषा शासकों की न तो वहाँ की मातृभाषा रही है और न ही प्रजा की, ये जो बात कही है सब ये जो ये पूरा का पूरा कथन दिया गया है ये किस विद्वान का है? तो भारतेंदु हरिश्चंद्र जी ने कहा है। उसके बाद बात करें आगे प्रश्न संख्या हमारी तेरह, निम्नलिखित में से किसके प्रयत्नों से राजभाषा के रूप में हिंदी को उर्दू के समान अधिकार मिला है? तो किसके प्रयत्नों से राजभाषा के रूप में हिंदी को उर्दू के समान अधिकार मिला है ये आपको बताना है। तो सही आंसर हो जाएगा पंडित मदन मोहन मालवीय जी के। बढ़ते हैं आगे, अगला जो हमारा प्रश्न है, राजभाषा हिंदी देश की एकता को कश्मीर से कन्याकुमारी तक अधिक सुदृढ़ बना सकेगी, यह कथन किसका है? क्योंकि आजकल परीक्षा में हमें देखने को मिला है कि कथनों से संबंधित अधिक प्रश्न पूछ लिए जाते हैं, तो साथ साथ जो जो टॉपिक हम करते हुए अधिक से अधिक कथनों और पंक्तियों से संबंधित भी प्रश्नों को इंक्लूड करेंगे, क्योंकि हम जितने भी प्रश्नों को करते हैं आप लोगों को ने पिछले जो पिछले पर जो हमने प्रश्न किए हुए हैं आप लोगों को देखने को मिल ही रहा होगा कि हम कथनों और पंक्तियों से संबंधित भी प्रश्नों को लेते हुए चल रहे हैं, ताकि परीक्षा में हमें किसी भी प्रकार की कोई परेशानी देखने को ना मिले। तो हमें परीक्षा में बैठते ही हमें ये लगना चाहिए कि ये प्रश्न भी हमारा पढ़ा हुआ है, ये भी हमारा पढ़ा हुआ है। तो सभी प्रश्नों को आपको बिल्कुल जो है बार बार रिवाइज करते हुए तैयार करना है, क्योंकि जो आसान आसान प्रश्न होते हैं या फिर कथनों से संबंधित प्रश्न होते हैं या उनमें आपको अधिक कन्फ्यूजन हो जाती है कि ये पता नहीं हमने पढ़ा हुआ तो था, पता नहीं ध्यान नहीं आ रहा। तो ये ऐसी बातें नहीं करनी है। तो जिस प्रकार से आप अपनी जितनी अधिक हार्ड वर्क करते हुए अपनी तैयारी को करोगे तो उतना ही आप लोगों को बेनिफिट रहेगा। तो देख लेते हैं, राजभाषा हिंदी देश की एकता को कश्मीर से कन्याकुमारी तक अधिक सुदृढ़ बना सकेगी, जो ये कथन है ये किस विद्वान के द्वारा कहा गया है? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद द्वारा। बढ़ते हैं आगे, देख लेते हैं प्रश्न संख्या हमारी पंद्रह, भारत के संविधान में हिंदी को कब मान्यता कब प्रदान की गई? तो अभी हमने पढ़ा था कि चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को हिंदी को मान्यता प्राप्त हुई। उसके बाद देख लेते हैं आगे प्रश्न संख्या सोलह, संविधान की धारा 120 के अनुसार संसद के कार्य में जो है हिंदी व अंग्रेजी में किया जाएगा, ये कहा गया। बढ़ते हैं आगे, देख लेते हैं प्रश्न संख्या हमारी सत्रह, संविधान की धारा 120 के अनुसार यथास्थिति लोकसभा का अध्यक्ष या राज्यसभा का सभापति किसी सदस्य को निम्नलिखित में से किस भाषा में संबोधित करने की अनुमति दे सकता है? तो ये आपको बताना है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा मातृभाषा में संबोधित करने की अनुमति दे सकता है। बढ़ते हैं आगे, देख लेते हैं प्रश्न संख्या अठारह, राजभाषा अधिनियम कब पारित हुआ? तो राजभाषा अधिनियम जो है कब पारित हुआ ये आपको बताना है। इसका सही आंसर हो जाएगा पच्चीस अप्रैल व सात मई उन्नीस सौ तिरसठ को राजभाषा अधिनियम पारित किया गया। उसके बाद देख लेते हैं राजभाषा अधिनियम उन्नीस सौ तिरसठ कब पारित किया गया। एक सेकेंड भाई, एक सेकेंड।
सॉरी भाई, ये मैंने प्रश्न ही गलत पढ़ दिया था, इसलिए मुझे भी थोड़ा कंफ्यूज होने गया। उस प्रश्न में पूछा हुआ है, पहले वाले हमें प्रश्न को दे, आप ध्यान से पढ़ोगे तो राजभाषा अधिनियम कब पारित हुआ ये पूछा हुआ है, तो हमारा आंसर हो जाएगा पच्चीस अप्रैल उन्नीस सौ, जो पच्चीस अप्रैल सात व सात मई उन्नीस सौ तिरसठ को राजभाषा अधिनियम पारित हुआ। उसके बाद इस प्रश्न में पूछा हुआ है राजभाषा अधिनियम उन्नीस सौ तिरसठ कब संशोधित हुआ। सं, एक बार फिर इसे संशोधित किया गया तो संशोधित करके जो है उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में जो है संशोधित किया गया, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देख लेते हैं, किसी भी प्रकार से प्रश्नों को घुमा फिरा कर पूछ सकते हैं, तो आपको ध्यान रखना है। बढ़ते हैं आगे। राजभाषा नियम उन्नीस सौ छिहत्तर के अनुसार देश भर के केंद्रीय सरकारी कार्यालयों को तीन वर्गों में बांट बांट दिया गया। वे वर्ग जो भारत के तीन वर्गों में राज्यों को बांटा गया, वे वर्ग कौन कौन से रहे ये आपको लोगों को अभी हमने पढ़े थे। वर्ग क, वर्ग ख और वर्ग ग के अंतर्गत रखा गया उन्हें। बढ़ते हैं आगे, देख लेते हैं और प्रश्न संख्या हमारे इक्कीस। राजभाषा नियम उन्नीस सौ छिहत्तर के अनुसार देश के किसी भी भाग में कहीं से प्राप्त हिंदी पत्रों का जवाब देना होगा। तो ये मतलब किस भाषा में जवाब देना होगा? अनुच्छेद उन्नीस सौ छिहत्तर के अनुसार राजभाषा अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर के अनुसार देश के किसी भी भाग में कहीं से जब हिंदी पत्रों का जवाब then देही होगी तो किस भाषा में होगी ये आपको बताना है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा केवल हिंदी में। उसके बाद बात करें आगे, अगला जो हमारा प्रश्न है प्रश्न संख्या बाईस, राजभाषा अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर के अनुसार यदि किसी आवेदन पत्र या अपील आवेदक के हस्ताक्षर हिंदी में है तो उस पत्र का उत्तर हिंदी भाषा में दिया जाएगा। उस पत्र का उत्तर जो है किस भाषा में दिया जाएगा? सॉरी भैया, आंसर मैंने साथ साथ बोल दिया, तो केवल हिंदी भाषा में दिया जाएगा। अगर किसी जो आवेदन या अपील के जो आवेदन पत्र या अपील आवेदक के हस्ताक्षर केवल हिंदी में होंगे तो उत्तर भी केवल हिंदी में दिया जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। बढ़ते हैं आगे, प्रश्न संख्या हमारी तेईस, राजभाषा नियम उन्नीस सौ छिहत्तर के अनुसार निम्नलिखित में से किस क्षेत्र के कार्यालयों को पत्रादि अंग्रेजी में भेजने का निर्देश है? तो ये आपको बताना है। तो अंग्रेजी में किस क्षेत्र के कार्यालयों में भेजने का निर्देश दिया गया है? तो जो वर्ग ख ग के अंतर्गत जितने भी पत्र व्यवहार होंगे वे अंग्रेजी में होंगे। तो और वर्ग ग के अंतर्गत कौन कौन से राज्य शामिल है? ये है बंगला, ओडिया और उत्तरी पूर्वी क्षेत्र के जो द्रविड़ भाषाई क्षेत्र रहे हैं, वे सभी ग वर्ग के अंतर्गत आ जाएंगे। कौन कौन? बंगाल, ओडिया, उत्तरी पूर्वी क्षेत्र के द्रविड़ भाषाई क्षेत्र। उसके बाद देख लेते हैं अगला जो हमारा प्रश्न है, प्रश्न संख्या तैंतालीस। ये आप लोगों को याद रखने हैं कि ग वर्ग के अंतर्गत कौन कौन से आएंगे, क ख वर्ग के अंतर्गत कौन कौन से राज्य आएंगे, क वर्ग के अंतर्गत कौन कौन से राज्य शामिल होंगे, क्योंकि यहाँ से प्रश्न पूछ लिया जाता है। जैसे कि क वर्ग के क्षेत्र क्षेत्र में जो है उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, हरियाणा या दिल्ली, बिहार, राजस्थान, झारखंड, हिमाचल प्रदेश, ये जो सभी है ये हमारे क वर्ग के अंतर्गत आएंगे। और ख वर्ग के अंतर्गत जैसे कि पंजाब हो गया, गुजरात, महाराष्ट्र, चंडीगढ़, अंडमान निकोबार, ये सभी जो है ग वर्ग के अंतर्गत आएंगे। और सॉरी भाई ख वर्ग के अंतर्गत का आएंगे। ग वर्ग के अंतर्गत हमने तो देख ही लिया था बंगाल, ओडिया, उत्तरी पूर्वी क्षेत्र जो और द्रविड़ भाषाई क्षेत्र सभी के सभी ग वर्ग के अंतर्गत आएंगे। उसके बाद बात करें आगे, अगला जो हमारा प्रश्न है प्रश्न संख्या तैंतालीस, राजभाषा नियम उन्नीस सौ छिहत्तर के अनुसार ख वर्ग के कार्यालयों में पत्र व्यवहार संबंधी निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? किसमें पूछा हुआ है? वर्ग ख के अंतर्गत देख लेते हैं। सामान्य हिंदी में पत्र भेजे जाएंगे, कौन सा कथन असत्य है? ये आपको बताना है कि इनमें से कौन सा कथन असत्य है, असत्य हमें बताना है। तो देख लेते हैं। सबसे पहले सामान्य, सॉरी भाई ये प्रश्न संख्या फोर्टी थ्री नहीं है, ये ट्वेंटी फोर है, ये आपको ध्यान रखना है। तो ये थोड़े सी मिस्टेक हो गई। तो सामान्यतः हिंदी में पत्र भेजे जाएंगे, बिल्कुल सही है। और यदि कोई पत्र अंग्रेजी में जाए तो उसका हिंदी अनुवाद अवश्य संलग्न किया जाएगा, ये भी बिल्कुल सही कथन है। यदि कोई कार्यालय अन्य भाषा में पत्र व्यवहार चाहे तो उस पत्र व्यवहार के साथ हिंदी अनुवाद भेजा जाएगा, तो ये भी बिल्कुल सही है। और किसी भी पत्र का अंग्रेजी अनुवाद न भेजा जाए, ये बिल्कुल गलत हो जाएगा। तो हमारा असत्य कथन पूछा हुआ है तो सही आंसर हमारा डी हो जाएगा। बढ़ते हैं आगे, अगला जो हमारा प्रश्न है प्रश्न संख्या पच्चीस, राजभाषा नियम उन्नीस सौ छिहत्तर के अनुसार किस वर्ग के कार्यालय को हिंदी में पत्र भेजे जाएं? यदि परिस्थितिवश अंग्रेजी में पत्र भेजना आवश्यक हो तो उसका हिंदी अनुवाद भी भेजा जाए। अभी हमने पढ़ा था। तो वर्ग क के अंतर्गत ये होगा कि अगर जो किसी कारणवश या परिस्थितिवश जो है अंग्रेजी में पत्र भेजा जाएगा तो उसका हिंदी अनुवाद अवश्य ही भेजा जाएगा, क्योंकि हिंदी भाषाई क्षेत्र रही हैं ये सारे के सारे क वर्ग के अंतर्गत जितने भी हमारे क्षेत्र आते हैं, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, हरियाणा, दिल्ली, बिहार, राजस्थान, झारखंड, हिमाचल प्रदेश, सभी में जो है पत्र व्यवहार अगर होगा, किसी कारणवश अन्य भाषा में भेज दिया जाए तो हिंदी अनुवाद होना करना अति आवश्यक हो जाएगा। बढ़ते हैं आगे, प्रश्न संख्या हमारी 26, केंद्रीय अनुवाद ब्यूरो संबंधित सही कथन बताना है। मैं केंद्रीय अनुवाद ब्यूरो संबंधित है, कौन संबंधित है केंद्रीय अनुवाद ब्यूरो? हमने अभी पढ़ा था, गृह मंत्रालय के राजभाषा विभाग से संबंधित रहा है केंद्रीय अनुवाद ब्यूरो। उसके बाद बात करें आगे, प्रश्न संख्या हमारी 27, एक सेकंड भाई, इस टॉपिक के भाई केवल हम 40 प्रश्नों को ही करेंगे, क्योंकि और जो हमारे अगर प्रश्न रह भी जाते हैं तो उनको हम जो है आगे जितने भी हम प्रश्न उत्तरों का बार बार अभ्यास कर रहे हैं उनमें शामिल कर देंगे। तो देख लेते हैं अगला जो हमारा प्रश्न है, राजभाषा आयोग के प्रथम अध्यक्ष अभी हमने पढ़ा था बाल गंगाधर खरे, 1955 में, 7 जून 1955 में ये बाल गंगाधर खरे राजभाषा आयोग के अध्यक्ष बने। उसके बाद देख लेते हैं अगला जो प्रश्न हमारा, संविधान का अनुच्छेद 345 किससे संबंधित है? तो संविधान का अनुच्छेद 345 किससे संबंधित है ये आपको बताना है। तो सही आंसर हो जाएगा हमारा राज्य में प्रयुक्त होने वाली भाषाओं में से किसी एक या अनेक या हिंदी को अंगीकृत करने से। उसके बाद देख लेते हैं अगला जो प्रश्न हमारा, प्रश्न संख्या 29, एक राज्य दूसरे राज्य में मध्य या एक राज्य दूसरे राज्य में मध्य तथा राज्य व संघ के मध्य संचार की वही भाषा होगी जो उस संघ की राजभाषा होगी। जो ये है किस में इसका उल्लेख किया गया, किस अनुच्छेद में, एक बार से आप फिर से रिवाइज कर सकते हो कि एक राज्य तथा दूसरे राज्य के मध्य तथा राज्य व संघ के मध्य संचार की वही भाषा होगी जो उस संघ उस समय संघ की राजभाषा होगी। तो उस समय जो संघ की राजभाषा होगी वही जो है राज्य व संघ के मध्य संचार की भाषा होगी। ये किस में उल्लेखित है, किस अनुच्छेद में कहा गया है, ये आपको बताना है। तो सही आंसर हो जाएगा 346 में। उसके बाद बात करते हैं प्रश्न संख्या हमारी 30, संविधान के अनुच्छेद तीन सौ सैंतालीस में उल्लेखित है। संविधान के अनुच्छेद तीन सौ सैंतालीस में क्या उल्लेखित है ये आपको बताना है। तो इस संविधान के अनुच्छेद तीन सौ सैंतालीस में क्या उल्लेखित है कि किसी राज्य के जनसंख्या के पर्याप्त भाग द्वारा बोली जाने वाली भाषा के संबंध में विशेष उपबंध जो ये है संविधान के अनुच्छेद तीन सौ सैंतालीस में उल्लेखित है। उसके बाद बात करें आगे, अगला जो हमारा प्रश्न है प्रश्न संख्या इकतीस, उच्चतम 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 दो बार उच्चतम आ गए भाई। उच्चतम न्यायालय, उच्च न्यायालय और अधिनियमों, विधेयकों आदि के लिए प्रयोग की जाने वाली भाषा का उल्लेख हमें किस अनुच्छेद में मिलता है ये आपको बताना है। जो इसका सही आंसर हो जाएगा अनुच्छेद अड़तालीस में। उसके बाद बात करें प्रश्न संख्या बत्तीस, भाषा संबंधी विधियों को अधिनियमित करने के लिए विशेष प्रक्रिया का उल्लेख किस अनुच्छेद में है ये आपको बताना है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा अनुच्छेद तीन सौ उनचास में, क्योंकि अनुच्छेदों से भी काफ़ी सारे प्रश्न पूछ लिए जाते हैं, इसलिए आपको इन ये प्रश्न कठिन तो लगेंगे, लेकिन अगर आप इनको बार बार रिवाइज करोगे तो आपको ये जो है याद भी हो जाएंगे। तो देख लेते हैं, क्योंकि ये इम्पोर्टेंट प्रश्नों को ही मैं कराती हूँ और इम्पोर्टेंट जो परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है, जो ये भाषा, ये हिंदी की संवैधानिक स्थिति से संबंधित, जो राजभाषा हिंदी की संवैधानिक स्थिति से संबंधित टॉपिक जो है ये यहाँ से कई बार परीक्षाओं में प्रश्न पूछे गए हैं, NTA NET के अंतर्गत भी और TGT PGT परीक्षाओं में भी। इसलिए मैंने एक जो जो टॉपिक हम इम्पोर्टेंट टॉपिकों को करते हुए उसके साथ साथ प्रश्न उत्तरों का भी अभ्यास करते हुए करेंगे, इसी से जो है आपको अधिक लाभ मदद मिलेगी परीक्षा में। तो वीडियो आपको पसंद आती हो तो भाई इतनी मेहनत के साथ मैं आपको तथ्य को जो एक साथ लेकर के आती हूँ कई पुस्तकों के संग्रह से, और साथ साथ प्रश्नों को भी बनाने में थोड़ा समय लग जाता है। तो इसलिए मैं कहना चाहूँगी, बार बार मैं आपसे बोलती भी हूँ, वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कर दिया करो और एक प्यारा सा कमेंट भी कर दिया करो, आपको किस प्रकार से क्लास चाहिए या किस जो वीडियो आपको कैसी लगी। तो अगर आप लाइक और कमेंट करते हो तो मुझे नेक्स्ट क्लास बनाने का और अधिक मोटिवेशन मिलता है, अन्यथा मुझे ये लगता है पता नहीं बच्चों को पसंद आ रही है या नहीं आ रही। तो आप जो है लाइक अवश्य कर दिया करो। निम्नलिखित में से संविधान के किस अनुच्छेद में शिकायतों को दूर करने के लिए अभ्यावेदन के में प्रयोग की जाने वाली भाषा का उल्लेख है, ये आपको बताना है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 350 में। उसके बाद देख लेते हैं आगे प्रश्न हमारा, संविधान के अनुच्छेद 350 में क वर्ग में यानी कि क में निम्नलिखित में से किसका उल्लेख है, ये आपको बताना है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा की शिक्षा की सुविधाएँ, ये कहाँ पर दिया गया है? अनुच्छेद 350 क में। उसके बाद बात करें आगे प्रश्न संख्या 35, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में भाषाई अल्पसंख्यकों के लिए विशेष अधिकारी की राष्ट्रपति द्वारा नियुक्ति का उल्लेख दिया गया है? तो किस अनुच्छेद में विशेष अधिकारी की राष्ट्र विशेष अधिकारी राष्ट्रपति का द्वारा जो है नियुक्ति का उल्लेख दिया गया है, ये दिया गया है अनुच्छेद 350 ख के अंतर्गत। उसके बाद बात करें आगे, संविधान के अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन में निम्नलिखित में से किसका उल्लेख है? संविधान के अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन में निम्नलिखित में से जो है हिंदी भाषा के विकास के लिए निर्देश दिए गए हैं। उसके बाद बात करें आगे प्रश्न संख्या सैंतीस, केंद्रीय हिंदी समिति के पदेन अध्यक्ष कौन रहे हैं? तो केंद्रीय हिंदी समिति के पदेन अध्यक्ष जो है प्रधानमंत्री रहे हैं। उसके बाद बात करें आगे प्रश्न संख्या अड़तीस, निम्नलिखित में से कै वर्ग के राज्य, इनमें से कै वर्ग के राज्य कौन सा है, ये आपको बताना है। तो मैंने आपको बताया ही था जो है दिल्ली कै वर्ग के राज्यों के अंतर्गत आता है। कौन कौन? दिल्ली, हरियाणा, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार, राजस्थान, झारखंड, हिमाचल प्रदेश, ये सभी राज्य जो है दिल्ली के के कै वर्ग के अंतर्गत आते हैं। और ख वर्ग के अंतर्गत जो राज्य आते हैं वे आते हैं पंजाब, गुजरात, महाराष्ट्र, चंडीगढ़, अंडमान निकोबार, यानी गुजरात को कौन सा हो जाएगा? ख वर्ग के अंतर्गत आ जाएगा। उसके बाद जो है बंगाल जो है पश्चिमी बंगाल ग वर्ग के अंतर्गत आएगा। उसके बाद बात करें आगे प्रश्न संख्या हमारी उनतालीस, भारत की राजभाषा है, भारत की राजभाषा कौन सी रही है ये आपको बताना है। तो भारत की राजभाषा जो है हिंदी और अंग्रेजी दोनों को मानी गई है, अभी तक केवल हिंदी को नहीं माना गया। तो देख लेते हैं अगला जो हमारा प्रश्न है, केंद्रीय सरकार के कर्मचारियों को हिंदी सिखाने के लिए कौन सी राज कौन सी योजना शुरू की गई? तो केंद्रीय सरकार के कर्मचारियों को हिंदी सिखाने के लिए कौन सी योजना शुरू की गई ये आपको बताना है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हिंदी शिक्षण योजना। हिंदी शिक्षण योजना के अनुसार हिंदी शिक्षण योजना के द्वारा जो है केंद्रीय सरकार के कर्मचारियों को हिंदी सिखाने की योजना शुरू की गई। उसके बाद बात करें प्रश्न संख्या हम इकतालीस, तो निम्नलिखित में से कौन सा नगर ख वर्ग के अंतर्गत शामिल है? तो इनमें से ख वर्ग के अंतर्गत जो शामिल है वो है अहमदाबाद। दिल्ली जो है क वर्ग के अंतर्गत आएगा, ये हमने देख ही लिया था। अहमदाबाद जो आएगा ख वर्ग के अंतर्गत। इस प्रकार से हमने लगभग चालीस प्रश्नों को आज की क्लास में कर लिया है भाई। और प्रश्नों को जो है हम आगे जो जितने भी हम प्रश्न उत्तरों की सीरीज़ को आगे बढ़ाएंगे उनको मैं करते हुए अपनी तैयारी को आगे बढ़ाएंगे। वीडियो पसंद आई तो आप लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना, चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब कर लेना ताकि नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलता रहे। पढ़ते रहना, आगे बढ़ते रहना। Thank you, धन्यवाद।